दोस्तों, आपका हमारे YouTube channel study tips पर आशा करता हूं आप अपने और अपने परिवार का ख्याल बखूबी रख रहे होंगे। दोस्तों, आज है 8 जून 2021 और आज के जितने भी इंपॉर्टेंट current affairs बन सकते हैं वो मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूं। current affairs के सेशन पर जाने से पहले मैं आपको बता दूं कि आपको इस वीडियो को पूरा देखना है, जिससे कि आपको current affairs के सेक्शन में बहुत ही इंप्रूवमेंट, इंप्रूवमेंट देखने को मिले। मैं अपने जो चैनल पे है वो प्रतियोगिता दर्पण के भी एनालिसिस को लेकर आने वाला हूं मंथली वाइज पर, तो आप उसे भी देखना ना भूलें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक शेयर करें। तो दोस्तों, अगर आप इस वीडियो के पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल के, हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ना ना भूलें, जिसका कि लिंक हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया जाएगा। तो चलते हैं, स्टार्ट करते हैं अपने सेशन को। हमारा पहला क्वेश्चन है, विश्व महासागरीय दिवस किस दिन मनाया जाता है? ठीक है, विश्व महासागरीय दिवस यानी कि वर्ल्ड ओशियन डे, यहां पर हो गया वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे जो कि कल मनाया गया था। World ocean day, world ocean day 2021 वाला किस दिन मनाया जाएगा? तो ये मनाया जाएगा दोस्तों, आज है 8 जून। ठीक है, 8 जून को मनाया जाएगा विश्व महासागरीय दिवस, वर्ल्ड ओशियन डे। और जो है कल मनाया गया था, कल मनाया गया था वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे। तो दोस्तों, कल फूड सेफ्टी जो डे जो मनाया गया था उसका थीम क्या रहा था? वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे, उसका थीम क्या रहा था? तो आपको उसके थीम को याद रखना है कल वाला जो वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे, इसका थीम रहा था safe food, safe food today, safe food today for a healthy tomorrow, healthy tomorrow. आज अगर आप अच्छा खाना खाते हैं, आज अगर आप अच्छा फूड लेते हैं तो आपका कल क्या होगा? स्वस्थ होगा। ठीक है, तो यही है safe food today for healthy tomorrow. कल जो बनाया गया था वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे, उसका क्या है, ये थीम रहा है। वही बात करते हैं दोस्तों, हम लोग अपने वीडियो में इस मंथ के जितने भी इंपॉर्टेंट डेज होंगे उसे अब रिवीजन करना स्टार्ट करेंगे, जिससे कि आपको इन मंथ के जो इंपॉर्टेंट डेज होंगे वो आपको याद रहे। तो चलिए हम लोग बात करते हैं इस मंथ के इंपॉर्टेंट डेज के बारे में। 1 जून को कौन सा डे मनाया गया? 1 जून को कौन सा डे मनाया गया था? तो आप लोगों को मैंने करवाया था, 1 जून को मनाया गया था global parents day, global parents day. वहीं 2 जून को कौन सा डे मनाया गया? International sex worker day. तो वहीं मनाया गया सेकेंड जून को ही मनाया गया था तेलंगाना फॉर्मेशन डे। 2014 में 2 जून को ही तेलंगाना का स्थापना हुआ था। ठीक है, तेलंगाना राज्य का स्थापना किया गया था, तो 2 जून को मनाया गया तेलंगाना फॉर्मेशन डे। तो बात करते हैं थर्ड जून को कौन सा डे मनाया गया? थर्ड जून को मनाया गया world bicycle day, world bicycle day. और फोर्थ जून को कौन सा डे मनाया गया? तो international day of innocent children victims of aggression, ठीक है, विक्टिम्स ऑफ एग्रेशन। वहीं पांच जून को कौन सा डे मनाया गया? तो वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे, जिसका की थीम रहा था, आपको इन इंपॉर्टेंट डेज का थीम भी याद रखना है, इसका थीम रहा था इकोसिस्टम, इकोसिस्टम रिस्टोरेशन, रिस्टोरेशन। ये एग्जाम में क्वेश्चन आएगा ही आएगा, इसीलिए आपको इसे याद रखना है। सात जून को कौन सा डे मनाया गया? International level crossing awareness day, ठीक है। और सात जून को ही मनाया गया था वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे, जिसका की थीम रहा, जिसका थीम रहा safe food, safe food today for a healthy tomorrow, for a healthy tomorrow. तो आज कौन सा डे मनाया गया दोस्तों? आज मनाया गया वर्ल्ड ओशियन डे, यानी कि विश्व महासागरीय दिवस। चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। 1232 किलोमीटर द लॉन्ग जर्नी जो बुक लिखी गई है किनके द्वारा लिखी गई है? 1232 किलोमीटर जो ये बुक्स होते हैं ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं और ये एग्जाम में इससे क्वेश्चन बनता है। 1232 kilometre the long journey book, ठीक है, ये लिखा गया है विनोद कापरी के द्वारा। बात करते हैं ये जो बुक है 1232 किलोमीटर ये किस पर बेस्ड है? तो दोस्तों आपको याद होगा जो मार्च 2020 में, ठीक है, मार्च 2020 में क्या हुआ था, कोरोना पेंडेमिक के कारण कि सडनली जो लॉकडाउन लगा दिया गया था पूरे देश में, उसके बाद से क्या हुआ था कि जो बड़े-बड़े शहरों से, जो छोटे शहरों से जो लोग बड़े शहरों में कमाने के लिए जाते हैं, जो लेबर मजदूर कैटेगरी के लोग होते हैं, उनको मजब-, वो मजबूर हो गए थे पैदल ही वहां से अपने घर आने के लिए, ठीक है। तो जैसे कि गाजियाबाद से, नोएडा से, दिल्ली से, मुंबई से लोग बिहार, यूपी, ऐसे ऐसे छोटे-छोटे जिलों, छोटे-छोटे गांवों में पैदल ही आना शुरू कर दिए। तो ये जो ये मजबूर होना पड़ा था, इस पर बेस्ड ये जो स्टोरी लिखा गया है 1232 kilometre the long journey book Vinod Kapri के द्वारा, और ये बुक लिखा गया है गाजियाबाद, जो कि उत्तर प्रदेश में है, गाजियाबाद से लेकर बिहार के सहरसा से, बिहार के सहरसा तक के स्टोरी को इसमें कवर किया गया है। इसमें 1232 किलोमीटर गाजियाबाद से लेकर सहरसा तक जो फुट पर मतलब पैदल आए थे लोग, ठीक है, पैदल सात लोग, इसमें सात माइग्रेंट्स के बारे में बताया गया है, सात माइग्रेंट, अ, लेबर के बारे में इसमें स्टोरी किया गया। आप यहाँ देख रहे होंगे सात के बारे में, इसका नाम इंपॉर्टेंट नहीं है, बस ये है कि सात लेबर जो वहाँ से शु-, शुरू किया था अपना जर्नी पैदल ही, ठीक है, अपने तो, तो कहाँ से, गाजियाबाद से लेकर सहरसा, और उसके बुक को लिखा गया है विनोद कापरी के द्वारा। और इस बुक को पब्लिश किसके द्वारा किया गया है, आपसे अगर ये पूछ लेता है कि इस बुक को पब्लिश किसके द्वारा किया गया है, तो आपको याद रखना है कि इस बुक को, इस, इस बुक को पब्लिश किया गया हार्पर कोलिंस के द्वारा, हार्पर कोलिंस के द्वारा इसे पब्लिश किया गया है। तो वही बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट बुक्स की। सलमान रुश्दी के द्वारा भी कौन सा बुक लिखा गया है? सलमान रुश्दी के द्वारा लिखा गया है लैंग्वेज ऑफ ट्रूथ, ठीक है, आपको याद रखना है language of truth Salman Rushdie के द्वारा लिखा गया है। तो वही बात करते हैं रवि शास्त्री की एक पहली बुक जारी की गई है, बहुत ही इंपॉर्टेंट बुक है। इस बुक का नाम है star gazing, star gazing the players in my life. उसके बाद अवतार सिंह के द्वारा एक बुक लिखा गया है नेहरू तिब्बत एंड चाइना, ठीक है, नेहरू तिब्बत एंड चाइना। ये सारे बुक्स बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ये एग्जाम में इससे क्वेश्चंस बनेगा ही बनेगा, तो आप इसे याद रखिएगा। चलिए बात करते हैं कि सामी खेदिरा, ठीक है, सामी खेदिरा जिन्होंने हाल ही में रिटायरमेंट की घोषणा की है, ये किस देश से हैं? तो दोस्तों ये जर्मनी से हैं, ठीक है, जर्मनी से हैं। और ये सामी खेदिरा किस, मतलब आपसे पूछेगा कि इसका ऑक्यूपेशन क्या है, प्रोफेशन क्या है, तो ये एक फुटबॉलर है, ठीक है, ये एक फुटबॉलर हैं और ये फुटबॉल से संन्यास लेने की घोषणा कर दी है दोस्तों। और फीफा वर्ल्ड कप कहा जाए, फीफा वर्ल्ड कप के ये, ये विनर भी रह चुके हैं। तो जर्मनी द्वारा 2014 में फीफा वर्ल्ड कप जीता गया था, ब्राजील में जो हुआ था, ठीक है, ब्राजील में जो हुआ था, तो उसमें उस मैच को जिताने में इनकी अहम भागीदारी रही है। ये अपने पूरे कैरियर में 7 गोल दागे हैं, ये अपने पूरे करियर में 7 गोल इनके द्वारा दागा गया है। तो वही बात करते हैं इन जर्मनी की कैपिटल करेंसी, फ्रांस की कैपिटल करेंसी, पोर्चुगल की कैपिटल करेंसी और ब्राज़ील की कैपिटल करेंसी। तो इन सारे जो देशों के कैपिटल और करेंसी को पूछा जाता है, तो मैं आप लोगों के लिए एक अलग से सेपरेट वीडियो लेकर आऊँगा। एशिया, यूरोप के जितने भी कॉन्टिनेंट्स हैं उसके इंपॉर्टेंट कंट्रीज के कैपिटल और करेंसी, तो आपको वहां से ये सारे फैक्ट याद हो जाए। हम लोग अपने अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है जो formula one Azerbaijan grand prix अभी अभी हुआ है, जो फार्मूला वन रेसिंग जो होता है, जो फेरारी, रेड बुल ये सब के द्वारा यहाँ आप देख रहे होंगे, जो ट्रैक पर क्या करते हैं, इस इन, इन कार को इनके द्वारा दौड़ाया जाता है, तो इसमें कौन से अभी विनर बने हैं अजरबैजान ग्रैंड प्रिक्स के? तो सर्गियो पेरेज जो कि मैक्सिको के खिलाड़ी हैं, मैक्सिको के खिलाड़ी हैं सर्गियो पेरेज, इन्होंने अभी इस formula one Azerbaijan grand Azerbaijan grand prix को जीत लिया है। अजरबैजान की राजधानी क्या है? बाकू। आपको याद रखना है अजरबैजान की राजधानी है बाकू। और मैक्सिकन खिलाड़ी सर्गियो पेरेज ने इस ग्रैंड प्रिक्स को जीत लिया है। ये किसके लिए खेलते हैं? तो रेडबुल की तरफ से ये खेलते हैं। रेडबुल की तरफ से ये भी पूछा जाता है कि ये रेडबुल की तरफ से खेलते हैं। तो वही बात करते हैं लुइस हैमिल्टन की, तो बहुत ही चूक गए छोटे से मार्जिन से ये मैक्स वर्स्टेपन, ठीक है, चार्ल्स लेक्लेर्क, ये सब बहुत ही कम मार्जिन से ये सब चूक गए हैं, ठीक है। तो लुइस हैमिल्टन जो है दोस्तों ये किसकी किसकी ओर से खेलते हैं? तो हैमिल्टन जो है ये मर्सिडीज की ओर से खेलते हैं, ठीक है, मर्सिडीज की ओर से। फिर उसके बाद मैक्स वर्स्टेपन, ठीक है, ये खेलते हैं, ये भी रेड बुल की तरफ से ही खेलते हैं, रेड बुल की तरफ से ही खेलते हैं। फिर उसके बाद चार्ल्स लेक्लेर्क जो है ये किसकी तरफ से खेलते हैं? तो फेरारी, ठीक है, फेरारी की तरफ से। आपको इसे याद रखना है। अभी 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 एक रेस हुआ था मोनाको, ठीक है, मोनाको में एक रेस हुआ था ग्रैंड प्रिक्स फार्मूला वन वाला, ठीक है, तो उसमें उसमें जो है इस इन्होंने मैक्स वर्स्टेपेन ने जीत हासिल की थी, मैक्स वर्स्टेपेन ने जीत हासिल किया था दोस्तों, तो इसे आपको याद रखना है। और उस रेस में जो ये सर्गियो पेरेज हैं, मैक्सिको के खिलाड़ी, उन्होंने चौथे स्थान पर वो रहे थे उस रेस में। तो ये हो गई बात इस क्वेश्चन से रिलेटेड। बात करते हैं यून टैब स्कीम, ठीक है, यून टैब स्कीम किनके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो ये आर के माथुर आप देख रहे होंगे, आर के माथुर जो कि लद्दाख के लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं, लद्दाख के लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं आर के माथुर, इनके द्वारा यून टैब स्कीम को लॉन्च किया गया है। इस स्कीम के तहत, इस स्कीम के तहत जो है 12,300, ठीक है, 12,300 स्टूडेंट्स के बीच टैबलेट, ठीक है, टैबलेट को क्या किया जाएगा, डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा। 12,300 स्टूडेंट के बीच टैबलेट्स को डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा, किसके लिए? तो डिजिटल लर्निंग को प्रमोट करने के लिए। अभी अभी आप देख रहे होंगे कि ये जो कोविड पैंडेमिक के कारण डिजिटल लर्निंग, ऑनलाइन लर्निंग का क्या हुआ है, बहुत ही प्रचलन बढ़ा है, लोग ऑनलाइन पढ़ना स्टार्ट कर दिए हैं, ठीक है। अब हमारा फ्यूचर ऑनलाइन ही हो गया है, ऐसा देखा जा सकता है कि अब हमारा स्टडी का जो फ्यूचर है ज़्यादातर देख सकते हैं कि आप ऑनलाइन ही है। तो इस कारण से डिजिटल लर्निंग को प्रमोट करने के लिए 12,300 स्टूडेंट्स के बीच टैबलेट का वितरण, डिस्ट्रीब्यूशन किया जाएगा यून टैब स्कीम के द्वारा। और इस स्कीम को जारी किया गया है आर के माथुर जो कि लद्दाख के लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं, इनके द्वारा इस स्कीम को जारी किया गया है। फर्स्ट पेज में, फर्स्ट फेज में, फर्स्ट फेज में 9 से 12 तक के बच्चों को इस डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा, लेकिन ये जो पूरा स्कीम है इसमें 6 से 12 के बच्चों को कवर किया जाएगा, जिसमें 12,300 बच्चों को क्या किया जाएगा, टैबलेट डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा। इन स्कीम्स को आप कल ही देखे होंगे कि केरल के, केरल के गवर्नमेंट द्वारा एक हाई स्पीड इंटरनेट प्रोवाइड कराया जाएगा केरल में सभी बच्चों को, ठीक है। तो वो क्यों किया गया, तो मैंने कल बताया था केरल के गवर्नमेंट के द्वारा। तो अभी सारे राज्य सरकार, सारे यूनियन टेरिटरीज के द्वारा इस बात पर ध्यान दिया जा रहा है कि डिजिटल लर्निंग को किस तरह से प्रमोट किया जाए। चलिए बात करते हैं कि world bank, world bank education adviser के रूप में किन्हें नियुक्त किया गया है। तो वर्ल्ड बैंक education एडवाइजर के रूप में रणजीत सिंह डिसाले को क्या किया गया है, नियुक्त किया गया है। बहुत ही बड़ी उपलब्धि है दोस्तों, वर्ल्ड बैंक education एडवाइजर के रूप में इन्हें क्या किया गया है, नियुक्त किया गया है। ये कितने दिनों के लिए नियुक्त हुए हैं, तो 3 वर्षों के लिए, ठीक है, 3 वर्षों के लिए। आपको इसे भी याद रखना है। कब से कब तक, तो जून 2021 से जून 2021 से जून 2014 तक इनका कार्यकाल रहेगा एजु-, वर्ल्ड बैंक education एडवाइजर के रूप में। अच्छा, ये जो रंजीत सिंह डिसाले हैं ये क्या है, महाराष्ट्र से हैं, महाराष्ट्र से हैं, और ये फर्स्ट इंडियन हैं, फर्स्ट इंडियन हैं जिन्ह-, जिन्हें की, जिन्हें की फर्स्ट इंडियन है जिन्हें की global teacher award, global teacher award 2020 से भी सम्मानित किया गया था। ग्लोबल टीचर अवार्ड 2020 से भी सम्मानित किया गया था। और ऐसा इन्हें किस लिए किस लिए दिया गया था ग्लोबल? तो ये गर्ल्स के education को प्रमोट करने के लिए, गर्ल्स के education पर बहुत ज़्यादा ये ध्यान दिए और उसको प्रमोट करने के लिए इन्हें ग्लोबल टीचर अवार्ड 2020 से भी सम्मानित किया गया और ये फर्स्ट टीचर रहे हैं। उसके बाद वर्ल्ड बैंक education एडवाइजर के रूप में अभी इन्हें नियुक्त किया गया है। तो वर्ल्ड बैंक के अभी अगर प्रेसिडेंट के बारे में बात करें तो डेविड मलपास हैं और जॉन मैनार्ड केनीज और हैरी डेक्स्टर वाइट जो है वर्ल्ड बैंक के क्या है, संस्थापक हैं, वर्ल्ड बैंक के फाउंडर है दोस्तों, आपको इसे भी याद रखना है। वहीं बात करते हैं कि वर्ल्ड बैंक का स्थापना कब हुआ था, तो वर्ल्ड बैंक का स्थापना हुआ था जुलाई 1944 में, जुलाई 1944 में। चलिए अगला क्वेश्चन पर हम लोग चलते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है नॉलेज इकोनॉमी मिशन, ठीक है, नॉलेज इकोनॉमी मिशन किस राज्य सरकार के द्वारा लॉन्च किया गया है? तो नॉलेज इकोनॉमी मिशन केरल के राज्य सरकार के द्वारा लॉन्च किया गया। अभी अभी कोविड पेंडेमिक के कारण जॉब्स क्या हो रहा है, बहुत ही ज्यादा जॉब्स में गिरावट देखने को मिल रही है। तो जॉब्स को क्या कर रहा है, जॉब्स को, जॉब्स की अपॉर्चुनिटीज को बूस्ट करने के लिए नॉलेज वर्कर्स को, जो पढ़े लिखे लोग हैं, एजुकेटेड पर्सन है, उनको जॉब किस तरह से दिया जाए, तो उनको नॉलेज का क्या नॉलेज दिया जाए, क्या स्किल दिया जाए, इसके तहत दिया जाएगा। तो नॉलेज इकोनॉमी मिशन के जो है केरल राज्य सरकार के द्वारा लॉन्च किया गया है। तो वही बात करते हैं, यहाँ पर आप देख रहे होंगे पिनरई विजयन साहब को, पिनरई विजयन यहाँ के सीएम हैं। तो बात करते हैं गवर्नर के बारे में केरल के, तो केरल के गवर्नर हैं आरिफ मोहम्मद खान। तो वही बात करते हैं मध्य प्रदेश के बारे में। मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश के सीएम हैं शिवराज सिंह चौहान और यहाँ के गवर्नर कौन है, आनंदीबेन पटेल। तो वही बात करते हैं उत्तर प्रदेश के सीएम हैं आदित्यनाथ चौहान और यहाँ की गवर्नर आनंदीबेन पटेल ही हैं। राजस्थान के सीएम कौन है? राजस्थान के सीएम है अशोक गहलोत और यहाँ के गवर्नर कौन है? कलराज मिश्र। कलराज मिश्र। ये क्वेश्चंस पूछता ही पूछता है, आपको किसी ना किसी एग्जाम में इन क्वेश्चंस को देखने को मिल ही जाएगा। चलिए, mission innovation clean tech exchange, ठीक है, mission innovation clean tech exchange Bharat के साथ साथ किन कितने और देशों के द्वारा लॉन्च किया गया है? तो भारत के साथ साथ 23 देशों के साथ द्वारा इस mission innovation clean tech exchange को क्या किया गया है, लॉन्च किया गया है। ये एक तरह से एनर्जी मिशन है दोस्तों और ये दूसरा संस्करण है, ठीक है, ये दूसरा संस्करण है इस इनोवेशन क्लीन टेक एक्सचेंज का, एनर्जी मिशन है और 23 देशों के साथ साथ भारत ने भी इसे लॉन्च किया है। चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन में, जो यूएन सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स 2030 में भारत की कितनी रैंकिंग आई है? तो यूएन के द्वारा, यूएन के द्वारा, यूनाइटेड नेशन के द्वारा 2015 में 2030 तक के लिए, 2030 तक सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल 17 सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल क्या किए गए हैं, टारगेट किए गए हैं कि इसको क्या करना है, फुलफिल करना है। 17 development goal, sustainable development goal को फिक्स किया गया है। और यूएन के कितने मेंबर कंट्री है, एक सौ तिरानवे मेंबर कंट्री है। तो उनमें से 2015 के बाद उन कंट्रीज के बीच में एक रिपोर्ट जारी किया जाता है हर साल और उसमें रैंकिंग दिया जाता है कि इस गोल को अचीव करने के लिए कितना परफॉर्मेंस, कितना स्कोर किन देशों को मिला है, ठीक है, कितना स्कोर कौन देश अचीव किए, कितना स्कोर उनमें इंप्रूवमेंट हुआ। तो उसके बेसिस पर क्या किया जाता है, यूएन के द्वारा सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल देशों के बीच जारी किया जाता है। तो इस बार भारत की रैंक एक सौ तिरानवे देशों में 117 आई है। और पिछले बार जो ये रिपोर्ट जारी किया गया था 2020 में, ये रिपोर्ट जो जारी किया गया था ये उसमें 115 रैंक आया था। तो इसका मतलब है इस बार भारत की स्थिति जो रैंक है दो पोजीशन गिर गई है, ठीक है, दो पोजीशन इस बार गिर गई है। और भारत के पीछे, भारत जो है किन देशों के पीछे है अगर देखा जाए तो भारत जो है नेपाल, भूटान, श्रीलंका, बांग्लादेश से नीचे है इसकी स्थिति अभी इस सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स में। तो बहुत ही बुरी बात है दोस्तों। चलिए बात करते हैं कि भारत का इस बार इसमें स्कोर कितना रहा है, तो 61.9 रहा है। चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है जहां वोट वहां वैक्सीनेशन। देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट कैंपेन है जो कि दिल्ली गवर्नमेंट के द्वारा लॉन्च किया गया है, जहां वोट वहां वैक्सीनेशन। इस कैंपेन के तहत जो है ये एक तरह से वैक्सीनेशन ड्राइव है, वैक्सीनेशन कैंपेन है। इसमें क्या किया गया है कि एक मंथ के भीतर 45 साल से ऊपर के जितने भी लोग हैं उनका वैक्सीनेशन पूरा करने का टारगेट दिल्ली गवर्नमेंट के द्वारा यानी कि अरविंद केजरीवाल के द्वारा लिया गया है। अच्छा, इसमें क्या है, जहां वोट वहां वैक्सीनेशन का मतलब है कि आपने जहां वोट दिया था, आपका जो पोलिंग बूथ है आपको वहीं वैक्सीनेशन दिया जाएगा, आपका वैक्सीनेशन वहीं होगा। आपने जहां वोट दिया था वहीं आपका वैक्सीनेशन होगा, कहीं आपको जाने की जरूरत नहीं है। तो ये कैंपेन चलाया गया है दिल्ली गवर्नमेंट के द्वारा। तो वहीं बात करते हैं दिल्ली के जो लेफ्टिनेंट गवर्नर वो कौन है, अनिल बैजल साहब। अनिल बैजल, अनिल बैजल दिल्ली गवर्नमेंट के क्या है, एलजी हैं, यानी कि लेफ्टिनेंट गवर्नर। राजस्थान के बारे में अभी हमने बात किया था, उत्तर प्रदेश के बारे में बात किया, और केरला के जो सीएम है वो है पिनराई विजयन, और यहाँ के जो गवर्नर हैं वो है आरिफ मोहम्मद खान। दोस्तों ये रहा आज का इंपॉर्टेंट current affairs. आपको अगर हमारा वीडियो, आपको अगर हमारा इंफॉर्मेशन अच्छा लगता है तो आप हमारे वीडियोज को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें, और बेल आइकन को दबाना भूले नहीं, ठीक है दोस्तों, ताकि आपको ऐसे ही यूजफुल वीडियोज हमारे चैनल पर उसके नोटिफिकेशन आपको बहुत ही सबसे पहले मिले। तो चलिए हम लोग मिलते हैं कल के नेक्स्ट सेशन में नए current affairs के साथ, बहुत इंपॉर्टेंट current affairs के साथ आपके साथ मुलाकात होगी कल के सेशन में, यानी कि 9 जून 2021 को। तब तक के लिए आप सेफ रहें, स्वस्थ रहें। देखिए दोस्तों, हमारे चैनल पर बहुत से कोर्सेज आपके लिए लॉन्च किए जा रहे हैं, लॉन्च किए जाएंगे, तो आप हमारे चैनल से जुड़ना ना भूलें। हम लोग आपके लिए बहुत ही मेहनत करने वाले हैं। आप अगर आपका प्यार अगर हमें मिलता रहा, आपका प्यार हमें, आपका सपोर्ट मिला, तो हम अपने चैनल पर सारे कोर्सेज को फ्री में आपके लिए क्या करेंगे, पूरे सिलेबस को कवर कराएंगे। RRB, NTPC, group D, SSC JE, SSC CGL, ठीक है, और आपके लिए बीपीएससी का कोर्स भी यहाँ पर लॉन्च किया जाएगा, जिसमें कि सारे जनरल स्टडीज को, हिस्ट्री जो कि बीपीएससी में बहुत अच्छे से पूछा जाता है, हिस्ट्री को बहुत अच्छे से यहाँ पर कवर कराया जाएगा। तो आप हमारे चैनल से जुड़ना ना भूलें। तो तब तक के लिए अलविदा, स्वस्थ रहें, सेफ रहें।